हाय व्यूवर्स, uttarakhand सरकार ने uttarakhand में घूमने वालों के लिए पूरी तरह कंफ्यूजन दूर कर दिया है। कभी एक दिन पुरानी कोविड टेस्ट रिपोर्ट चाहिए तो कभी चार दिन पुरानी, लेकिन अब यह सारा कंफ्यूजन दूर हो गया है। वीडियो को देखते देखते नए व्यूवर्स कर दीजिए चैनल को सब्सक्राइब, बेल आइकन पे क्लिक, ताकि हम ऐसे वीडियोस आपके लिए लाते रहें। नई गाइडलाइंस के अकॉर्डिंग अब टूरिस्ट चाहे जितने दिनों के लिए आए वो बिना कोविड टेस्ट रिपोर्ट के uttarakhand आ सकते हैं। उन्हें बॉर्डर पर कोविड टेस्ट की नेगेटिव रिपोर्ट नहीं दिखानी होगी। इससे पहले की गाइडलाइंस की बात करें तो पहले आपको नेगेटिव रिपोर्ट दिखाना ज़रूरी था, साथ ही साथ कम से कम होटल में टू डेज़ रुकने की मजबूरी भी थी। अब कोई भी uttarakhand में बिना कोविड टेस्ट रिपोर्ट के घूम सकता है, लेकिन उससे पहले स्मार्ट सिटी dehradun की वेबसाइट पर रजिस्ट्रेशन करवाना होगा। यह आदेश 23 सितंबर 2020 से लागू हो जाएगा। आप www.smartcitydehradun.uk.gov.in की साइट पर जाकर Epass बनवा सकते हैं। कुछ नॉर्मल डिटेल्स वहां फिल करनी होंगी, जैसे किस स्टेट से आप आ रहे हैं, कितने डेज़ के लिए आ रहे हैं और कहाँ घूमने जा रहे हैं। आपका नेम, आपका एड्रेस और आपके साथ कितने लोग ट्रैवल कर रहे हैं, ये सब आपको फिल करना होगा। आपको एड्रेस प्रूफ की कॉपी अपलोड करनी होगी और मोबाइल में आरोग्य सेतु ऐप डाउनलोड ज़रूर कर लें। इसी तरह हिमाचल भी खुल चुका है और वहाँ Epass की नीड भी नहीं है, तो आप अपनी फैमिली और फ्रेंड्स के साथ घूमने का प्लान ज़रूर बनाइए। जिसके मन में अब भी डर है वो पहाड़ों का टेम्परेचर देख के खुश रहिए और मेरी बात मानिए, गर्म पानी पियो और मस्त जियो, क्योंकि वैक्सीन तो दूर की बात है, सरकार ने तो कोविड की बात करना भी बंद कर दिया। रही बात मीडिया की, तो उन्हें बॉलीवुड से फुर्सत नहीं है। ये इन्फॉर्मेशन आपको अच्छी लगी हो तो अपनों के बीच ज़रूर शेयर कीजिएगा और जाते जाते एक लाइक ज़रूर कर देना। जय हिंद, जय भारत।